हेलो एवरीवन, होप कि आप सभी ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। ये मत सोचना कि मैं ऐसे बैठ के आटा क्यों लगा रही हूँ, क्या हुआ? तो मैं बिल्कुल ठीक हूँ। मेरा वैसे ही मन किया तो मैं इसलिए बैठ के <laughs> आटा लगाने लगी थी। और ऐसे ना आटा लगाते हुए बहुत अच्छा लग रहा है। और आज का हमारा जो टाइटल है self help is the best help तो भाई वही है अपने आत्मसम्मान की रक्षा करना बहुत बहुत आवश्यक है। तो हमें अपने आत्मसम्मान के लिए अगर लड़ना पड़े तो लड़ो, है ना? और भाई मैं यूट्यूब पे ऐसे ही वीडियो बनाती रहूँगी, मैंने डिसाइड कर लिया और बोल भी दिया है। तो भाई वीडियो बनाना मैं नहीं छोड़ सकती, क्योंकि जब मैं इतनी आगे बढ़ ही चुकी हूँ तो अब पीछे नहीं जाऊँगी। जब मैंने इतनी मेहनत की है, मेरा पूरा एक साल लगा है मेहनत, मैंने खूब मेहनत की भाई इस इस पे अपने चैनल पर, तो अब पीछे नहीं जाएंगे। तो अपने आत्मसम्मान के लिए ठीक है भाई, काम करेंगे, करना है काम। तो आज का हमारा टाइटल यही, इसीलिए self help is the best help. तो ये देखिए जी, आटा बहुत अच्छा लगा भी इस तरह से आटा लगाना। और काफ़ी दिनों के बाद, कई सालों के बाद, काफ़ी सालों के बाद इस तरह से आटा लगाया है और अच्छा लगता है। और आटा भी काफ़ी मतलब ऐसे गूंदते हुए ना मन भी लग रहा था और सॉफ्ट भी हो गया भाई। और वैसे तो खड़े होके आटा लगाते हैं जल्दबाजी में, वो मज़ा नहीं आता जैसे अब आटा लगा रही हूँ ना। तो और आज ना मम्मी डैडी आएंगे तो <laughs> तो बोल तो मैंने खैर इनको दिया है कि भाई वीडियो तो हम बनाएंगे, वीडियो तो मुझे बनानी है, तो मैं आपके ये ताने बार बार नहीं सुनने वाली अब। और ये देखिए आज भाई कटहल की सब्ज़ी बनाएंगे। और ये देखिए भाई कटहल को साफ़ करना ज़रूरी है, धो तो दिया था, ये जो गुठली होती है ना इसके ऊपर एक पन्ना सा होता है, तो ये निकालना बहुत ज़रूरी है। तो मुझे भी पहले पता नहीं था, एक दो बार मैंने ऐसे ही बना दिया तो फिर खाना खाते टाइम ना तो बहुत प्रॉब्लम होती थी, ये गले में चिपक जाते थे। तो इसलिए मुझे भी बाद में पता चला है कि ये जो गुठली के ऊपर कवर सा होता है ना, तो पन्ना सा ही है ये, हार्ड सा, तो इसको निकालना ज़रूरी होता है।
तो मेरी जैसी कई और बहनें भी होंगी जिनको नहीं पता, क्योंकि मुझे बिल्कुल भी नहीं पता था कि इसको साफ़ करके फिर बनाते हैं। मैं तो ऐसे ही धो के और तड़का लगा देती थी और जब खाते थे ना बस फिर बहुत प्रॉब्लम होती थी भाई। कई बार ना ये जीभ पे ही चिपक जाता था अंदर हल्क से में। <laughs> तो अब मुझे पता लग चुका है, अब हमेशा छील के ही बनाती हूँ। और देखिए भाई तड़का लगा दिया था थोड़ा सा तेल डाल के और ये देखिए गुस्से में क्या तो मुझे एक टमाटर डालना था और मैंने दो टमाटर डाल दिए क्योंकि टमाटर का रेट बड़ा हाई हो रखा है ना तो मैंने भी फिर एक की बजाय <laughs> दो टमाटर डाल दिए। तो भाई गुस्सा तो कहीं ना कहीं तो निकालना पड़ता है ना। तो ये हमारी भाई कटहल की ग्रेवी तैयार हो चुकी है और इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। तो और थोड़ा सा और पका के फिर इसमें कटहल को डाल देंगे। और ईशांत ने जब देखी ना सब्ज़ी, ईशांत कहता, मम्मा आज मुर्गा बनाया है क्या? <laughs> क्योंकि भाई हमारे घर नहीं बनता और ना ही हम खाते हैं। तो मैं ईशांत को पूछ रही थी कि आपको कैसे पता? तो ईशांत कहता, मैंने अपने दोस्त के घर देखा है। मैं कहा अच्छा। तो क्योंकि ये ऐसे ही लगता है भैया ना, ये देखिए। तो मेरी सब्ज़ी, मेरी नहीं, कटहल की सब्ज़ी हमारी तैयार हो चुकी थी। बस अब फुलके उतारने हैं भाई, ये देखिए। और अब भाई फिर शाम का टाइम है तो ये मैं अचार के लिए मसाला जो था उसको सेक रही हूँ। बस इसमें से जो भी मॉइस्चर है नमी तो उसको सिर्फ वही इसमें से निकालनी है, बिल्कुल लो फ्लेम और हल्की हल्का सा इसको सेक लेंगे मसाले को। और इसमें ना कलौंजी, सौंफ और मेथी है ना, तो पंसारी ने यही तीन चीज़ें दी है, मेन यही है इसमें। बाकी धनिया कह रहे थे तो कहते हैं धनिए से ना अचार ख़राब हो जाता है, जाले से लग जाते हैं उसमें, तो हमने भी फिर धनिया छोड़ दिया। बाकी नमक मिर्च तो वही है, आप सभी को पता। और ये देखिए भाई, ये मसाला सेक लिया है मैंने और इधर तेल को सिम करके गैस चला दी, तेल डाल दिया इसमें, तो ये अच्छे से गर्म हो जाएगा, सिक जाएगा। और इधर ले ली है ये आम, आम ना ज़्यादा अचार नहीं डालेंगे क्योंकि खाता कोई है नहीं, बस वैसे ही शौकिया बना रही हूँ मैं इसको। और बाज़ार गई थी तो खुद खुद ही लेके आई हूँ। इनको तो बहुत बार बोल दिया था मैंने जब सीज़न शुरू ही हुआ था, पर ये अभी तक लेके नहीं आए थे और ख़ुद ही आज लेके आई हूँ। और फिर अचार, आज अचार की बारी आई है तो इसको भी इसमें से जो भी गुठली वगैरह थी सारी मैंने निकाल ली है, साफ़ कर दिया इसको और दो तीन बार अच्छे तरह से इसको धो लूँगी। ये देखिए इसमें से सारा जो भी अम्बी का पीक वगैरह होता है ना, वो सारा निकल जाएगा और अच्छे से इसको दो तीन बार इस तरह धो लीजिए। देखिए भाई, और फिर मैं इसमें निकाल दूँगी जाली सी में, इसमें से सारा पानी निकल जाएगा। उसके बाद फिर मैं इसमें हल्दी और नमक लगा के इसको आज ऐसे ही छोड़ दूँगी थोड़ी देर, मतलब इसी में रखूँगी बर्तन में जिसमें से मैं ये निकाल रही अब। फिर उसके बाद फिर इसमें डालूँगी ताकि जो भी पानी है रात भर निकलता रहेगा। नमक और हल्दी लगा के फिर इसमें से और पानी निकलता रहेगा ना, वो रात को छोड़ देंगे, ऐसे इसमें रख देंगे। और ये देखिए भाई तेल गर्म हो गया था तो इसमें ये कश्मीरी लाल मिर्च, देगी मिर्च और थोड़ी सी वैसी मिर्च डाल लेंगे तीखे वाली। तो गैस तो बंद कर दी थी, ये ज़्यादा गर्म नहीं है भाई तेल और हल्दी वगैरह सब कुछ मैं इसमें अभी डाल दूँगी। और इस तरह से अगर अचार बनाते हैं तो ये ख़राब नहीं होएगा भाई। और बस अभी सारा ये मसाला ना तैयार हो जाएगा अचार के लिए। बस सुबह कल उनको सुखा के और उसमें इसी तरह डाल देंगे जब तक ना ये मतलब फूल जाएगा अच्छी तरह से, सौंफ, कलौंजी, मेथी। तो चाहे हम दो दिन के बाद अचार को खाना शुरू भी कर देंगे, अगर जिसने खाना है तो दो दिन के बाद अचार को खा सकते हैं, क्योंकि ये अच्छे से ये तो हो गया भाई मसाला रेडी। तो इसको ढक के रख देंगे। ये ढक्कन ना इस पर सेट नहीं आया था तो वही करके देख रही थी, तो मैंने फिर दूसरी ही प्लेट लेके इसको रख दिया था भाई ढक के। तो बाकी का काम इसमें कल होएगा, ये कल तक ऐसे ही ढक के रख देंगे। और अचार वगैरह जो भी है उसको भी रख दूँगी मैं निकाल के, नमक और हल्दी लगा दी उसको, तो सारी रात उसमें से जो भी पानी निकलेगा निकलता रहेगा। और थोड़ी सी धूप लगा के फिर डाल देंगे मिर्तबान में। तो ये मैं शाम का झाड़ू निकालने लगी थी, शाम का टाइम है और बस यही है भाई। तो वीडियो बनाएँगे हम इसी तरह से। जिसको अच्छा लगे तो भी ठीक, जिसको नहीं लगे तो भी ठीक। तो यही है जी आज का हमारा व्लॉग। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, ठीक है जी। और शाम को आज मम्मी डैडी भी आएँगे तो <laughs> देखते हैं आज क्या होता है, क्या रहता है। तो आज तो खैर इन्होंने मना नहीं किया वीडियो बनाने से, तो वीडियो मैंने इन्हीं के सामने।